आई पिएल दो हजार चौबिस जानि प्लेयर्ज की अदलावदली कौन प्लेयर्ज अधिलावदली हुए हैं कौन प्लेयर कहां जाएगा कहां जा सकता है चलिए आपको इस वीडियो में बताते हैं लेकिन उससे पहले आप शबी लोग का बहुत-बहुत स्वागत है इस दरसलोडिया वर्ल्ड कप 2023 के खत्प होने के बाद मेगा इवेंट आईपेल दोहजार 24 आ रहा है आईपेल इसले भी इंपोर्टेंट है इस बार का क्योंकि आईपेल के तुरंत बाद हमने T20 वर्ल्ड कप खेलना है दोनों के फॉर्मैट से में आईपेल भी 20 ओवर्स का होता इंडिया के प्लेयर्स ऊइस लीग में पाट लेते हैं क्योंकि मज़ा आता है हमारे लिए तो हार जैसा है यह पूरा जो दो महीने की लीग चलती है इससे पहले बहुत सारे नाम ऐसे हैं जो टीमज ने जो फ्रेंचाइजीज ने रिलीज करे है या रिलीज कर सकती है तो आ दस खिलाडियों में से सबसे पहरे नाम आता है Ben Stokes का जिसे CS के रिलीज कर सकती है उसके बाद आते है जोफरा आर्चर को Mumbai Indians रिलीज कर सकती है उसके बाद आते है उम्रान मलिक उम्रान मलिक ने इस बार IPL में पदर्शन अच्छा नहीं करा तो शायद ये भी रिलीज हो सकते ह उसके बाद आते है Tristan Stubbs इनको भी Mumbai Indians शायद रिलीज कर सकती है दिनेश कार्तिक दिनेश कार्तिक लगता है आप कमेंटरी पही फोकस करने वाले क्योंकि इनका बल्ला इस बार IPL में नहीं चला था उसके बाद आते है Harry Brook ने भले ही अच्छा खेला हो देश के लिए लेकिन IP के Patriot में इनका बल्ला उस तरीके से नहीं चला उसके बाद दिपक गूडा दिपक गूर्टा को भी लखनव सुपर जाइंट्स रिलीज कर सकती है अगले आते दसुन शनाका को भी झुजराट टाइटन स्योंब है कनी उसके बाद आते है लटsung उड़कि फर्गिसार के 10 खिलाडियों की लिस्ट जिसमें Ben Stokes से लेकर, Tristan Stubbs से लेकर, Dinesh Karthik से लेकर, Navdeep Samy, सब ही बड़े खिलाडियों के नाम है शायद यह लग रहा है कि IPL 2024 के auction से पहले यह खिलाडियों को अपनी अपनी franchises जो है इनकी वो शायद release कर देंगे क्योंकि production उस हिसाब से नहीं रहा, इस बार IPL 2023 में कि यह खिलाडियों को अपनी team में जगा दे पाए अब आप कमेंट्स करके बताईए क्या सबसे शॉकिंग नाम आपको क्या लगा इस पूरी 10 लिस्ट में क्या इसका नाम कैसे आगया यह कैसे आगया इन तो अच्छा परफॉर्म किया था यह release कैसे हो सकते है ज़रूर मुझे कमेंट्स करके अपनी राय बताईए ज़रूर मुझे कमेंट्स करके बताईए